हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे YouTube Channel में स्वागत है। तो आज मैं 10वीं 12वीं बोर्ड की बची हुई परीक्षाएं के बारे में न्यू अपडेट लेकर आया हूं। तो आप सभी लोग भली भांति जानते हैं कि लॉकडाउन की वजह से 10वीं 12वीं की परीक्षाएं बीच में ही स्थगित करनी पड़ी थी। अब चिंता का कोई विषय नहीं है दोस्तों, अब बची हुई 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं मई में ही करने का निर्णय ले लिया गया है। संभावना है कि परीक्षा मई के आखिरी सप्ताह से शुरू हो सकती है। अफसरों का कहना है कि परीक्षा के आयोजन को लेकर नई गाइडलाइन भी जारी होगी और बोर्ड की बची परीक्षाएं इस बार भी चार दिनों में ही खत्म होगी। इसके लिए नई समय सारणी जल्द ही जारी होगी। पिछली बार लॉकडाउन की अवधि बढ़ने की वजह से परीक्षा टाल दी गई थी। लॉकडाउन की अवधि 17 मई तक है, इसके बाद परीक्षा आयोजित की जाएगी। इस संबंध में शासन को प्रस्ताव भेजा गया है। इसके लिए शासन परीक्षा केंद्रों की संख्या भी बढ़ा सकती है और सेंटरों में बच्चों के हाथ धोने की व्यवस्था रहेगी और बच्चों को मास्क पहनना भी जरूरी होगा। इस प्रकार 10वीं की बोर्ड परीक्षा में तीन लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ बयालीस छात्र, जबकि 12वीं में छात्र की संख्या दो लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ नौ है। तो इन विषयों की परीक्षा होगी। 10वीं में कुछ विषयों की परीक्षा नहीं हुई है, जैसे दृष्टिहीन छात्रों के लिए संगीत और मूक बधिर छात्रों के लिए ड्राइविंग एंड पेंटिंग का पेपर और व्यावसायिक पाठ्यक्रम के तहत organised retailing, information technology, automobile service technician, health care, agriculture, media and entertainment, telecommunication, banking, financial services and insurance, beauty and wellness, electronics and hardware की परीक्षा नहीं हुई है और 12वीं में भूगोल के साथ कई विषयों की परीक्षा नहीं हुई है। तो दोस्तों, इससे संबंधित जानकारी आपको अपडेट करता रहूँगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। तो हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।